हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, भारत का भूगोल में आज हम चर्चा करेंगे दर्रा, भारतीय हिमालय कितने भागों में विभाजित है, कौन-कौन से नदी से कौन-कौन से हिमालय का अपना आधार और नामकरण है। आप लोग लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। शुरू करते हैं। भारत का जो क्षेत्रीय विस्तार है, भौतिक आधार पर जो उसका विभाजन है, एक भारत का एक संरचना का नॉर्थ का और नॉर्थ ईस्ट का एक संरचना को आप समझिए कि भारत के कुछ भाग को काट लिया गया है। और एक नदी है सिंधु और एक नदी बहती है सतलज, उसके बाद में एक नदी बहती है काली, एक बहती है तिस्ता और एक बहती है दिहांग। तो जो सिंधु नदी है, सिंधु नदी से और सतलज नदी के बीच में जो ये बेल्ट है इसे कहा जाता है पंजाब हिमालय। यानी पंजाब हिमालय आपका सिंधु नदी और सतलज नदी के बीच का भाग है और ये है 560 किलोमीटर। ये जो क्षेत्र है ये 560 किलोमीटर के पास जाना जाता है और इसके सिंधु के ऊपर के भाग को कहा जाता है काराकोरम। काराकोरम के नाम से जाना जाता है सिंधु के ऊपर के भाग को काराकोरम के नाम से जाना जाता है। अब उसके बाद में सतलज, सिंधु और सतलज, सिंधु सतलज के भाग को कहा जाता है पंजाब हिमालय। तो एक पॉइंट यहाँ पे हो गया। अब दूसरा, ये जो नदी है सतलज नदी से काली नदी, ये है काली नदी। अब सतलज नदी से काली नदी के बीच में, इसके दोनों के बीच में जो ये भाग है इसे कहा जाता है कुमाऊं हिमालय। कुमाऊं हिमालय। तो मतलब कि यहाँ पे आपका हो गया कुमाऊं हिमालय। अब काली नदी से तीस्ता नदी, ये है तीस्ता नदी, यानी तीसरा भाग जो है वो काली नदी से तीस्ता नदी। अब काली नदी से तीस्ता नदी के बीच में जो ये भाग है इसे कहा जाता है नेपाल हिमालय। नेपाल हिमालय। और चौथा भाग जो है ये तीस्ता नदी से दिहांग नदी, जिसे तीस्ता और दिहांग, यह है दिहांग नदी जिसे आगे चलकर ब्रह्मपुत्र कहा जाता है। अब इसके बीच में ये जो हिमालय है इसे कहा जाता है असम हिमालय। असम हिमालय यानी कि तीस्ता नदी और दिहांग नदी, इसके बीच को असम हिमालय के नाम से जानते हैं, असम हिमालय। यानी हिमालय की जो बेल्ट है उसे भारत के अंतर्गत चार अलग अलग नदियों के अलग अलग नामों से जाना जाता है। जैसे पंजाब हिमालय, कुमाऊं हिमालय, पंजाब हिमालय सिंधु और सतलज के मध्य में 560 किलोमीटर में पाया जाता है। वहीं कुमाऊं हिमालय 320 किलोमीटर में, 320 यहाँ पे 560 किलोमीटर, 320 किलोमीटर, ये सब आप लोग नोट कर लीजिए। उसके बाद नेपाल हिमालय जो है ये सबसे बड़ा है, 800 किलोमीटर में है। और फिर असम हिमालय 720 किलोमीटर।
तो सिंधु से सतलज में पंजाब हिमालय, सतलज से काली के बीच में कुमायूं हिमालय। ये नदियों को याद रखिएगा क्योंकि नदियों के आधार पे हिमालय का नामकरण अलग-अलग भाग में कर दिया गया है। काली से तिस्ता के बीच में नेपाल हिमालय और तिस्ता से दिहांग के बीच में असम हिमालय। यानी कि उसके बाद में सिंधु के ऊपर वाले भाग को काराकोरम के नाम से जाना जाता है, काराकोरम श्रेणी के नाम से जाना जाता है। तो पंजाब, कुमायूं, नेपाल और असम, और जो ये भाग है, ये सिंधु नदी के ऊपर का भाग, ये हो गया आपका काराकोरम, काराकोरम श्रेणी हो गया। तो अब इसको जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया समझाया, अब इसको एज it is देखिए कि ये सिंधु नदी, सतलज नदी, काली नदी, तीस्ता नदी, दिहांग जो आगे चल के ब्रह्मपुत्र के नाम से जानी जाएगी। याद कैसे करना है? काराकोरम श्रेणी, उसके बाद में पंजाब हिमालय, जो कि यहाँ नहीं तो मैंने इधर लिख दिया है, पंजाब हिमालय, फिर कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय, असम हिमालय। क्रम भी आपको याद रखना है। अब ये नहीं पता लगा कि कुमायूं हिमालय यहाँ पे बता दो, नेपाल हिमालय, इसके नदी नहीं बदलनी चाहिए। नदी का क्रम एक तरफ हिमालय दे देगा, एक तरफ नदी का दे देगा मिलाने के लिए किसके किसके बीच में है, और यहाँ कन्फ्यूजन क्रिएट कर देगा। तो अब हम देखते हैं कि कौन से दर्रा किस राज्य से अलग-अलग निर्धारित करता है। तो ये जो उत्तर का बेल्ट है, उत्तर के बेल्ट में यहाँ से उत्तर प्रदेश और बिहार और पश्चिम बंगाल मैंने छोड़ दिया है, मैंने वही वही यहाँ पे राज्य को दर्शाया है जहाँ से दर्रे पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी रहती है। लद्दाख, लद्दाख में आपके दो दर्रे पाए जाते हैं, एक तो आपका काराकोरम हो गया और एक आपका हो गया जोजिला दर्रा। ये आप लोग याद करने के लिए एज it is बना लीजिएगा और इधर जो है हम लिख दे रहे हैं। लद्दाख, लद्दाख में दो दर्रे पाए जाते हैं, एक है काराकोरम और दूसरा है जोजिला।
जोजिला दर्रा। तो काराकोरम और जोजिला दर्रा आपके लद्दाख में हो गए। और उसके बाद में जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में पीर पंजाल, पीर पंजाल दर्रा, बनिहाल दर्रा। और बुर्जिल दर्रा। हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रा, शिपकिला और बड़ा लाचाला, शिपकिला दर्रा और बड़ा लाचा दर्रा। दर्रा को पास भी बोला जाता है, दर्रा को ला भी बोला जाता है, दर्रा को ताल के रूप में भी जानते हैं। उत्तराखंड, उत्तराखंड में है लिपुलेख, माना और नीति दर्रा। लिपुलेख दर्रा, माना दर्रा और नीति दर्रा। तो ये तो आपके हो गए ये चारों, एक लद्दाख हो गया, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। यहाँ के दर्रे आपके हो गए कितने? तीन, तीन छः, तीन नौ और दो ग्यारह। ग्यारह दर्रे आपको याद करने हैं जो कि आपके कुमाऊं हिमालय से ऊपर, कहाँ से? कुमाऊं हिमालय से ऊपर क्योंकि यहाँ पे काली नदी है और काली नदी और सतलज नदी के बीच में कुमाऊं हिमालय है, यानी कि काराकोरम से लगा करके कुमाऊं हिमालय के बीच में आपको 11 दर्रे याद रखने हैं और इस 11 दर्रे को आपको क्रमशः मैंने लिख दिया है। उसके बाद में आपको असम हिमालय में दर्रे पाए मिलेंगे, बीच में कोई दर्रा नहीं। सिक्किम में मिलेगा दो दर्रा, नाथुला दर्रा और जयलेपला दर्रा। प्रायद्वीपीय भारत के आपके दर्रे चार पांच दर्रे हैं, तो जब मैं प्रायद्वीपीय भारत बताऊंगा तो वहाँ बताऊंगा। बाकी सिक्किम में, सिक्किम में है नाथुला, नाथुला दर्रा, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और जयलेपला, जयलेपला दर्रा। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में बोमडीला, यांगयाप दर्रा और दीफू दर्रा। फिर मणिपुर में, मणिपुर में एक दर्रा है तुजू दर्रा। तो ये आपको असम हिमालय में देखने को मिलेगा। असम हिमालय में। अब यहाँ पे जो नेपाल हिमालय है, काली और तिस्ता के बीच में जो नेपाल हिमालय है, उन दर्रे, वहाँ पे जो दर्रे, जो नेपाल हिमालय है, ये जो इसमें जो दर्रे पाए जाते हैं उसका नेपाल से और तिब्बत या अन्य से संबंधित, उसका भारत से कोई संबंध नहीं है। तो भारत से जितने संबंध थे वो चर्चा मैंने आपसे कर दिया। अब यहाँ पे भारत के उच्चावच को लेकर के, भारत के प्रथम उच्चावच श्रेणी, द्वितीय उच्चावच श्रेणी, इस पे हम चर्चा करेंगे कितना भाग कितने प्रतिशत टोटल एरिया का पाया जाता है।
भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। कल मैंने बताया था बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर भारत का कुल क्षेत्रफल है। यानी ये क्षेत्रफल हो गया भारत का कितना? सौ प्रतिशत। अब इस सौ प्रतिशत क्षेत्र में पांच भागों में भारत को विभाजित किया गया है। पांच भागों में कौन-कौन से? उत्तर का पहले, अब भारत को एक सिंबॉलिक रूप में इसे समझिए कि इसे बांटा गया है पांच भागों में। तो एक भाग तो आपका ये हो गया और एक भाग आपका हो गया ये। इसी भाग को इसके अंतर्गत समझिएगा। जब पहले मैं पहला लिख रहा हूं तो आप पहला के रूप में इसे समझिएगा, दूसरा समझिएगा। अब भारत के 100% क्षेत्र में आप देखेंगे कि 10% से लेकर 11% के आसपास में आपके पर्वतीय क्षेत्र हैं, लगभग पर्वतीय क्षेत्र हैं। और 18% से लेकर के 19% के आसपास लगभग पठारी क्षेत्र हैं।
और 43% मैदानी क्षेत्र हैं। अब बाकी जितना बच रहा है वो कुछ भाग अंडमान निकोबार, कुछ भाग लक्षद्वीप और कुछ भाग अन्य क्षेत्रीय भाग से यहाँ डेजर्ट है, ये सब इस तरह के भागों में पाए जाते हैं। लेकिन पूरे भारत को भौतिक और धरातलीय आधार पर पांच भागों में विभाजित कर दिया गया। पूरे भारत को धरातलीय आधार पर भौतिक रूप से पांच भागों में विभाजित कर दिया गया। वो पांच भाग कौन-कौन से हैं? एक तो है पर्वतीय क्षेत्र। अब पर्वतीय क्षेत्र उत्तर का पर्वतीय भाग, अब पर्वतीय भाग में आपका एक क्षेत्र ये आ गया और नॉर्थ ईस्ट आ गया, एक नंबर से मैंने दर्शाया है। और जो कि पर्वतीय भाग के आसपास में ये पश्चिमी और पूर्वी तटीय घाट भी पर्वतीय हैं, यहाँ भी कई प्रकार के पर्वत बड़े-बड़े हैं, लेकिन इसे शामिल किया गया है प्रायद्वीपीय क्षेत्र में। पर्वतीय क्षेत्र के रूप में उत्तर का पर्वतीय भाग एक भाग में माना गया, यानी एक पार्ट ये हो गया। आप इसे ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे लेकर के ऐसे कर सकते हैं, ये पूरा बेल्ट ये हो गया। जबकि ये जो ये जो तराई का बेल्ट है, यहीं से उत्तर प्रदेश का बहुत ही उपजाऊ भूमि है, पहाड़ फिर पर्वत ऐसे चला गया है, नेपाल होते हुए गया है। लेकिन अब इसे हम शामिल करते हैं नॉर्थ ईस्ट और उत्तर में। दूसरा आपका हो गया उत्तर का विशाल मैदान। उत्तर का विशाल मैदान। अब ये मैदान जहाँ से आप हरिद्वार में जब गंगा जी चलती हैं और आगे चल करके जब बिजनौर से इधर होते हुए यूपी और अन्य फिर बिहार और पश्चिम बंगाल होते हुए बंगाल खाड़ी में जब गिर जाती हैं, इस बेल्ट में पूरा का पूरा बेल्ट बहुत ही उपजाऊ और बहुत ही सुंदर लैंड है कि सर्वाधिक खाद्यान्न का उत्पादन तभी उत्तर प्रदेश कर पाता है क्योंकि भूमि उपजाऊ है, मैदान है। तो ये आपका हो गया दूसरा भाग। तीसरा भाग है मरुस्थलीय प्रदेश।
अब मरुस्थलीय प्रदेश में कुछ गुजरात का क्षेत्र आता है, राजस्थान का क्षेत्र आता है और धीरे धीरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मथुरा है, आगरा है, हरियाणा के कुछ क्षेत्र हैं, तो इसका भी प्रभाव वहाँ भी देखने को मिलता है। और चौथा क्षेत्र है आपका प्रायद्वीपीय भाग। प्रायद्वीपीय भाग यानी ये पूरा प्रायद्वीपीय भाग के अंतर्गत आते हैं, विंध्याचल से लेकर के और दक्षिण तक का। और पांचवा भाग जो है वो समुद्र तटीय भाग है, समुद्र तटीय मैदान। ये पूर्वी तट है और ये पश्चिमी तट है। पूर्वी पश्चिमी तट के पास जो मैदान है यहाँ भी खेती अच्छी होती है। इधर शीतकाल में उत्तर पूर्वी मानसून के द्वारा बारिश होता है, इधर दक्षिण पश्चिमी के द्वारा बारिश होता है। यानी भारत के पूरे क्षेत्र को इन पांच भागों में विभाजित कर दिया गया है। उत्तर का पर्वतीय भाग, उत्तर का विशाल मैदान, मरुस्थलीय प्रदेश, प्रायद्वीपीय भाग, समुद्र तटीय मैदान। यानी कि ये भौतिक आधार पे, भौतिक संरचना के आधार पे भारत का विभाजन किया गया है। तो इसे आप लोग नोट कर लीजिए। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि मैंने पहले बता दिया था, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, आपको कुमायूं पहाड़ी, काराकोरम के बीच में ये ग्यारह जो दर्रे हैं इन्हें देखना है। उसके बाद में तीस्ता नदी से लेकर के और नॉर्थ ईस्ट में आपको छः दर्रे ये याद करने हैं, यानी ग्यारह छः सत्रह दर्रा, टोटल सत्रह दर्रे आपको याद करने हैं और सत्रह दर्रे में से ही प्रश्न पूछ लेगा और आपका सही हो जाएगा, आप लोग कर ले जाएंगे। और ये आपके स्वरूप हैं भौतिक संरचना और धरातल के आधार पर।
अब ये कश्मीर में जिस तरह से हिमालय का, पहली चीज़ तो ये है कि ये हिमालय बना कैसे। हमारा भारत जो है गोंडवाना लैंड का भाग है। पहले मैं आपको ये बता दूं कैसे बना, फिर मैं बताता हूं कौन सा कैसे हायरार्की में है। जो भारतीय उपमहाद्वीप है, भारतीय उपमहाद्वीप, ये कैसे उपमहाद्वीप बना और कैसे हिमालय का निर्माण हुआ। उपमहाद्वीप के अंतर्गत कौन-कौन से देश आते हैं, मैंने पहले ही बताया था कि इसमें पांच देश आते हैं, भारत, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान और बांग्लादेश। ये भारतीय उपमहाद्वीप के भाग हैं। अब भारतीय उपमहाद्वीप ऐसे है कि एक तरफ ऐसे ये हिंदू कुश से लगा करके और ये हिमालय का चोटी और म्यांमार होते हुए ऐसे निकल गया है। तो ये ऐसी आकृति हुआ कैसे? जब गोंडवाना लैंड, भारत जो है गोंडवाना लैंड का भाग है, क्योंकि गोंडवाना लैंड और अंगारा लैंड दो अलग-अलग पैंजिया थे और पैंथालासा पे महा महासागर पे तैर रहे थे। प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के द्वारा इनका विभाजन हुआ और साथ ही साथ जब भारत हमारा उत्तर में खिसकने लगा तो यूरेशिया, यूरेशिया ये सारी क्लासेस प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत, यूरेशिया, गोंडवाना लैंड, पेंजिया सब मैं पढ़ा चुका हूँ विश्व भूगोल में। हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट पे जा करके आप लोग देख सकते हैं, ये सारे चीज़ें मैं बहुत अच्छे से पढ़ाया हूँ। अब यूरेशिया पे भारत जो है उत्तर के तरफ खिसक रहा था और यूरेशिया के बीच में टेथिस सागर नामक एक सागर हुआ करता था। यानी अंगारा लैंड जब ये भी तीन भागों में विभाजित हुआ और गोंडवाना लैंड विभाजित हुआ, गोंडवाना लैंड विभाजित हुआ, उनमें से दक्षिण के अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया, मेडागास्कर निकले। अंगारा लैंड में यूरेशिया, उत्तरी अमेरिका निकले, यूरोप निकला। तो यूरेशिया, ये यूरेशिया का भाग और ये भारत का भाग, ये भारत। अब ये भारत इधर चल रहा है, आगे बढ़ रहा है इधर, और ये इधर आ रहा है। अब जब ये भारत जा कर के यूरेशिया में, ये यूरेशिया है, यूरेशिया का मतलब यूरोप और एशिया, यहाँ जा कर के इसमें टकरा गया। अब यहाँ से ऐसे ये पूरा जल था, सागर था। कौन सा सागर था? टेथिस सागर। अफ्रीका महाद्वीप तो आते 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 यहीं पे रुक गया, ऐसे करके अपना वैसे कर लिया। यानी एक तो लाल सागर का भाग और दूसरा भूमध्य सागर के साथ में बचा हुआ है ऐसे। और भारत जब आया तो भारत आकर के टकरा गया, और जब भारत टकरा गया तब यहाँ पे क्या हुआ, टेथिस सागर हो गया गायब। यहाँ पे निकल आया हिमालय पर्वत, यहाँ पे आ गया हिमालय पर्वत। अब इसकी पुष्टि कैसे हो कि भाई यहाँ पे कोई सागर था भी? तो सागर में, पानी में कुछ जल जीव रहेंगे और वो जल जीव, उनके जीवाश्म जो हैं, जीवाश्म जो हैं, ये आपके हिमालय पर्वत के ऊपर देखने को मिलता है, बशर्ते कि इस सब बर्फ से ढके हुए हैं, दबे हुए हैं। दूसरी बात, जो भूमध्य सागर है वो टेथिस सागर का भाग ही है, जो कि उसके अधिशेष के रूप में बचा हुआ है, अवशेष के रूप में बचा हुआ है। कैसे? अब आप देखेंगे इस तरह बना हुआ है। ये भारत है हमारा, और हिंदू कुश से लेकर के ऐसे ही हिमालय है, यानी ये हिमालय पूरा हिंदू कुश हो गया और ये पूरा हिमालय की श्रेणियां हैं। इधर काराकोरम हो गया, पीर पंजाल, ये सब है। अब ये जो क्षेत्र है, जब हम टकराए जा करके इसे टकराने के बाद में ये पूरा बेल्ट जो है ये प्रायद्वीप है, और यहाँ पर ये अवशेष बचा हुआ है, और यहीं से ये पूरा पूरा जोड़ है, ये जोड़ है, इसे बोला जाता है मध्य महाद्वीपीय पेटी। अब मध्य महाद्वीपीय पेटी आपके जस्ट तुर्की के पास से लेकर के देखा जाएगा पूरा, यानी भूमध्य सागर का कुछ भाग लिया है। और ये जो भूमध्य सागर बचा हुआ है इसके जिब्राल्टर जलसंधि से अटलांटिक से जुड़ा हुआ है, तो ये टेथिस सागर का भाग है। ये लाल सागर, यहाँ पे सिनाई प्रायद्वीप, सिनाई प्रायद्वीप। अब यहाँ भारत, ये मेडागास्कर, भारत, तो ये जब जुड़े, ये इधर खस के, अब यहाँ इस समय ये टूट रहा है, जो नील नदी का है भ्रंश बढ़ता जा रहा है। एक समय आएगा 200-500 साल बाद कि ये ऐसे टूट जाएगा, ये अलग हो जाएगा, ये अलग हो जाएगा, यहाँ पे सागर बन जाएगा, बहने लगेगा। तो ये प्रक्रियाएं प्लेट विवर्तन के सिद्धांत के तहत चलती रहती हैं। भारत भी जो है यूरेशिया में जाके टकराया और यहाँ पे हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ, और इसके टेथिस सागर के जो अवशेष हैं वो हिमालय के ऊपर देखे जा सकते हैं, और भूमध्य सागर है तो भूमध्य सागर उसके अवशेष के रूप में पाए जाते हैं। अब ये भारत का ऊपरी भाग है। अब इसको, इस रेंज को, एक रेंज आप ये दो तीन चार पाँच, अब यहाँ पे हिमालय, हिमालय बृहद हिमालय, लघु हिमालय, बृहद हिमालय, लघु हिमालय, शिवालिक, ऐसे हिमालय में और ऊपर काराकोरम में विभाजित है। लेकिन इसका विभाजन मैं बाद में बताऊंगा, पहले मैं आपको ये बता दूं कि उत्तर से दक्षिण में कौन-कौन से हैं। सबसे ऊपर आपको मिलेगा काराकोरम श्रेणी, काराकोरम श्रेणी। अब काराकोरम श्रेणी जो ये है, ये बेल्ट, ये इस समय ऐसे हमारे देश में बना हुआ है। देखिए ये ये ऐसे हमारा भारत, ये पाकिस्तान पीओके है, पाकिस्तान का कब्जा है। ये आक्साई चीन है, इस पर चीन का कब्जा है, और ये बेल्ट हमारा है। यहाँ पर सियाचिन ग्लेशियर है, सियाचिन ग्लेशियर बहत्तर किलोमीटर, बहत्तर किलोमीटर का है, सबसे ऊंचाई पे है। यहाँ पर हमारे भारतीय सैनिक हमेशा बर्फ में अपने आप को ढके रहते हैं और हमारी रक्षा करते हैं। यहाँ से हम इन पे भी नियंत्रण करते हैं, इन पे भी देखते हैं, और यहाँ से चाइना भी देखते हैं। सबसे ऊंचाई पे हम बैठे हुए हैं। लेकिन ये हमारा पूरा भारत है, और यहीं पे केटू जो काराकोरम है, काराकोरम यहीं पे है। वर्तमान में जो केटू का सबसे उच्च शिखर है उसका नाम है केटू या गाडविन ऑस्टिन। गा, गाडविन ऑस्टिन इसका नाम है, जो काराकोरम का सर्वोच्च शिखर है। किसका शिखर है? काराकोरम का सर्वोच्च शिखर है। है तो इस समय यह पाकिस्तान के कब्जे में, पीओके में, लेकिन भारत की सबसे ऊंची चोटी यही है। कितना है? आठ हजार छः सौ ग्यारह मीटर की लंबाई है। ये भारत की सबसे ऊंची चोटी है, लेकिन जो कि ये इस समय कहाँ पे है? पीओके में है। ये फिर भी ये भारत का अभिन्न अंग है। तो सियाचिन ग्लेशियर है यहाँ पे। अब पहली श्रेणी तो इसको आप समझ गए होंगे, इसको मिटा देते हैं। पीओके अच्छा नहीं लगता है, भारत का भाग अच्छा लगता है, सुंदर दिखता है ऐसे में। ये सुंदरता को देखिए ध्यान से। यानी ये हो गया आपका काराकोरम। काराकोरम के बाद ये दूसरी जो श्रेणी है ये है लद्दाख। दूसरी श्रेणी लद्दाख श्रेणी है, और तीसरी श्रेणी है जास्कर, और ये है पीर पंजाल। उसके बाद एक और श्रेणी है, ये है धौलाधर।
और इसके बाद ये जो है ये है शिवालिक। अब यहाँ पे इसको बताने का क्या मतलब है? इसको बताने का मतलब ये है कि पूछेगा कश्मीर में निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों का उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर क्रम बताइए। अब जब आप जानेंगे तो क्रम बताएंगे, और नहीं आप कहेंगे हम कल बताएंगे, और एग्जाम वाले कल का मौका नहीं देते हैं। तो आपको कैसे याद करना है, आप ऐसे बना लीजिए, पहले नॉर्थ टू साउथ या साउथ टू नॉर्थ के रूप में, यानी काराकोरम, काराकोरम श्रेणी, उसके बाद लद्दाख श्रेणी, उसके बाद जास्कर श्रेणी, उसके बाद पीर पंजाल, उसके बाद धौलाधर, उसके बाद शिवालिक। वैसे शिवालिक इसमें नहीं पूछेगा क्योंकि जानता है सब कि शिवालिक सबसे लास्ट में है, तो सही कर देगा, तो इसे काट दीजिए। आप यहाँ जान गए, बहुत है। आपको इनमें याद रखना है, इन चारों में। धौलाधर भी हटा दीजिए। अब इन चारों में ही कंफ्यूजन होता है कि सबसे नॉर्थ में कौन है और फिर नीचे कौन है। अब इसी में मिलाने को देगा तो दोनों याद कर लीजिए। सबसे ऊपर क्या है, काराकोरम, जो यहाँ आपको दिखेगा, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल। तो ये श्रेणियाँ जो हैं आपको याद रखनी है। काराकोरम के बाद में ही आता है पीर पंजाल के बृहद, लघु, शिवालिक। ये सारे हिमालय क्रमशः क्यों बन रहे हैं? क्योंकि अभी भी भारत जो है, भारत यूरेशिया के अंदर समाहित हो रहा है और हिमालय का आकार बढ़ता जा रहा है। भूवैज्ञानिकों के अनुसार वर्तमान हिमालय पर्वत के पास टेथिस सागर हुआ करता था और प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के उत्पत्ति से हिमालय का निर्माण हुआ है। उत्तर के पर्वतीय क्षेत्र को चार प्रमुख समानांतर पर्वत श्रेणियों में बांटा जा सकता है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। ट्रांस हिमालय के अंतर्गत काराकोरम, लद्दाख, जास्कर आदि पर्वत श्रेणियां आती हैं। केटू, केटू या गॉडविन ऑस्टिन काराकोरम की सर्वोच्च चोटी है, मैंने अभी आपको बताया। कस कश्मीर हिमालय करेवा के लिए प्रसिद्ध है। करेवा एक प्रकार की मिट्टी समझ लीजिए है और यहाँ पर जाफरान की खेती किया जाता है। जाफरान की खेती के लिए प्रसिद्ध है, प्रसिद्ध है। ये चिकनी मिट्टी की भांति होता है करेवा, चिकनी मिट्टी के भांति होता है और दूसरे पदार्थों का हिमोढ़ पर मोटी परत के रूप में जमा रहता है। हिमोढ़ पर मतलब बर्फ के ऊपर एक मोटी परत की भांति ये जमा रहता है, उसे करेवा के नाम से जाना जाता है। यानी करेवा प्रकार की मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो कश्मीर हिमालय में पाया जाता है। बृहत हिमालय, जोजिला, पीर पंजाल। अब देखिए जोजिला में, बृहद हिमालय में जोजिला दर्रा, पीर पंजाल में बनिहाल दर्रा, जास्कर श्रेणी में फोटुला दर्रा, लद्दाख श्रेणी में खारदुंगला दर्रा जैसे दर्रे पाए जाते हैं। तो ये भी याद रखिएगा। देखिए मैंने जोजिला बनिहाल तो आपको बता दिया, बाकी फोटुला और लद्दाख श्रेणी यहाँ पे दो नए दर्रे आपको मिले हैं, तो ग्यारह दर्रे में इसे भी शामिल कर लीजिएगा। कश्मीर हिमालय में मीठे पानी का झील पाया जाता है। देखिए मीठे पानी का झील मतलब ताज़े पानी का झील भी मीठे पानी के झील को ही कहा जाता है। तो यहाँ पे है डल झील और दूसरा है बुलर झील। और ये कहाँ पाया जाता है? ये कश्मीर हिमालय में पाया जाता है। और उसके बाद खारे पानी का झील, खारे पानी का झील भी पाया जाता है। इसमें आपको नमक मिलेगा, पानी का झील। खारे पानी का झील, मीठे पानी का झील। मीठे पानी का झील डल झील है और बुलर झील है। खारे पानी का झील पांगोंग झील, पांगोंग सी सो, पांगोंग सो झील और सोमोरिरी झील।
तो मीठे पानी की झील डल झील, बुलर झील, खारे पानी की पांगोंग झील और सोमोरीरी झील आपको देखने को मिलेगा। वैष्णो देवी, वैष्णो देवी, अमरनाथ गुफा, चार ए शरीफ, ये जो तीर्थस्थल हैं ये भी आपको कश्मीर के उत्तर पश्चिम हिमालय में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों मैं अपने क्लास को पे समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।